running करते हो और तुम यहाँ पे Budget running shoes लेने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में यहाँ पे दो Running shoes कवर करेंगे जो कि तुम्हें 500 के आसपास देखने को मिलते हैं और दोनों ही Running shoes खासकर स्टूडेंट्स के लिए हैं जो लोग काफी लो Budget running shoes लेना चाहते हैं, जिनके पास यहाँ पे बजट की कमी रहती है, क्योंकि मुझे काफी ज्यादा क्वेश्चंस आते रहते हैं लो Budget running shoes के लिए। अगर तुम्हारा बजट यहाँ पे 500 के आसपास है और तुम्हें समझ में नहीं आ रहा कि किन Running shoes के लिए जाएं, तो यहाँ पे दो Running shoes मैं लेके आया हूँ। दोनों ही Running shoes काफी अच्छे Running shoes है। जब तुम इन्हें पहन के running करोगे तुम्हें काफी अच्छा कंफर्ट मिलेगा। मेरी यहाँ पे एक अपील है कि इन Running shoes को मिड Budget running shoes से कंपेरिजन मत करना, साथ ही साथ जो हाई Budget running shoes होते हैं उनसे कंपेरिजन मत करना, क्योंकि जो लो Budget running shoes होते हैं अक्सर उनका जो मटेरियल यूज किया जाता है वो उस क्वालिटी का नहीं होता एज कंपेयर टू जो मिड Budget running shoes होते हैं जैसे कि Nike, एडिडास। पहला जो Running shoes है वो है यहाँ पे एशियन का वंडर 13 Running shoes. इसका तुमने नाम सुना ही होगा, ये काफी पॉपुलर Running shoes है एशियन का, जो कि तुम्हें 500 के आसपास मिल जाता है आफ्टर डिस्काउंट। और इस Running shoes के अगर अपर मटेरियल की बात करें तो इसमें तुम्हें निटेड ब्रीदेबल मैश देखने को मिलता है। इसमें तुम्हें यहाँ पे लेदर फिनिश देखने को मिलती है, हालांकि ये प्योर लेदर नहीं है, लेकिन जो फिनिश है इसकी काफी अच्छी है, जिसकी वजह से इस Running shoes की ड्यूरेबिलिटी भी काफी बढ़ जाती है और साथ ही साथ तुम्हें वेंटिलेशन भी काफी अच्छा मिलता है। और जब तुम इसे पहन के running करते हो तुम्हें काफी अच्छी वेंटिलेशन देखने को मिलती है। वहीं अगर मैं इस Running shoes के मिडसोल की बात करूं तो इसमें EVA plus TPR midsole का यूज किया गया है, क्योंकि जो लो Budget running shoes होते हैं उसमें अक्सर टीपीआर मिडसोल तुम्हें देखने को मिल जाएगा, क्योंकि वो आसानी से अवेलेबल होता है और काफी कम प्राइस में अवेलेबल होता है, इसीलिए इसमें टीपीआर मिडसोल का यूज किया गया है। इससे इसकी Running shoes की कुशनिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है और तुम्हें काफ़ी अच्छा कुशनिंग देता है जब तुम इसे पहन के हार्ड सरफेस पर running करते हो। बेसिकली जो इसका मिडसोल है थिक है, तुम्हें थिक इसका मिडसोल देखने को मिलेगा, साथ ही साथ हार्ड है, जिसकी वजह से जब भी तुम इसे पहन के running करोगे किसी भी हार्ड सरफेस पे तो जो भी शॉक लगेगा उसको Running shoes एब्जॉर्ब करने में काफ़ी हेल्पफुल है। अगर तुम कंपेयर करते हो दूसरे Running shoes से जो कि 500 रुपीस के अंदर तुम्हें देखने को मिलते हैं, तो उसके कंपैरिजन में काफी अच्छी कुशनिंग है इस Running shoes की। इसके इंसोल में तुम्हें ऑर्थोपेडिक मेमोरी फोम देखने को मिलता है, जिसकी वजह से तुम्हारा जो फीट है वो सिक्योर रहता है और तुम्हें काफी अच्छा कंफर्ट मिलता है जब तुम इसे पहन के running करते हो किसी भी हार्ड सरफेस पे। साथ ही साथ ये कुशनिंग में भी काफी हेल्प करता है। अगर इस Running shoes के ओवरऑल कुशनिंग की बात की जाए तो इसके कुशनिंग काफी अच्छी है। अगर हम इसके प्राइस रेंज से इसकी कुशनिंग का कंपेरिजन करें तो इसकी कुशनिंग काफी अच्छी है, इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफी अच्छी है। अगर इस Running shoes के वेट की बात करते हैं, दोनों Running shoes का वेट मिला के 462 ग्राम है। अगर सिंगल Running shoes का वेट निकालते हो तो 231 ग्राम आता है, जो कि लाइट वेट ही है काफी, और तुम्हें काफी हेल्प करेगा Running shoes, क्योंकि ये लाइट वेट कैटेगरी के अंदर आता है। क्योंकि इस Running shoes में रबर का यूज नहीं किया गया है, जिसकी वजह से इसका वेट काफी कम हो जाता है। हालांकि जो मिड Budget running shoes होते हैं या कॉस्टली Running shoes होते हैं उसमें अक्सर रबर का यूज किया जाता है, क्योंकि रबर की ड्यूरेबिलिटी काफी ज्यादा होती है as compare to TPR midsole. वहीं अगर हम इसके आउटसोल की बात करते हैं तो इसके आउटसोल में ईवीए प्लस टीपीआर तुम्हें देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से इसकी कॉस्ट काफी कम हो जाती है और तुम्हें 500 के आसपास देखने को मिलता है।
साथ ही साथ ये ग्रिप एंड ट्रैक्शन भी काफी अच्छी देगा अगर तुम इसे ऑन ग्राउंड में running करोगे। अगर तुम इसे बहुत ज्यादा स्लिपरी सरफेस पर running करोगे इसे पहन के तो उतनी अच्छी ट्रैक्शन तुम्हें देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अगर तुम इसे डेली running के लिए यूज करना चाहते हो किसी भी सरफेस पे, हार्ड सरफेस पे, बेसिकली रोड पे running करना चाहते हो, तो ये Running shoes काफी अच्छा है। बट यहाँ पे एक चीज का ध्यान देना कि ये लो Budget running shoes है तो इसका मटेरियल उतना ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होता है एज कंपेयर टू जो मिड Budget running shoes होते हैं। तो तुम्हें इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा कि जो Running shoes है वो बहुत ज़्यादा durable Running shoes नहीं होते 500 रुपीज़ के अंदर। लुक वाइज बात करें तो लुक वाइज Running shoes काफ़ी अच्छा है। 500 रुपीज़ के अंदर तुम्हें काफ़ी ड्यूरेबल और साथ ही साथ काफ़ी गुड लुकिंग Running shoes देखने को मिल जाता है। इसे तुम कैजुअल लुक के साथ भी कैरी कर सकते हो, काफ़ी अच्छा लगेगा। और अगर मैं बात करूं इस Running shoes के ओवरऑल परफॉर्मेंस की, तो ओवरऑल परफॉर्मेंस इस Running shoes की काफ़ी अच्छी है। अगर तुम प्राइस टू वैल्यू की बात करते हो तो 100% ये running shoes price to value running shoes है। अगर तुम्हारा बजट यहाँ पे 500 के आसपास है, उससे ज़्यादा तुम खर्च नहीं कर सकते हो तो इस Running shoes के लिए ज़रूर जा सकते हो। लेकिन 500 से ज़्यादा अगर तुम खर्च कर सकते हो तो मैंने पहले ही वन थाउजेंड रुपीज़ के अंडर जो Running shoes है उनको कवर कर रखा है। मेरे जो टॉपिक्स हैं उनको जाके देख सकते हो। इस वीडियो के एंड में मैं कार्ड के जरिए उसका लिंक दे दूंगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर तुम इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, जहां पे तुम्हें health, fitness and lifestyle related tips and tricks मिलते हैं। साथ साथ हेल्दी अपडेट्स के लिए तुम हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। सारे के सारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। तो करते हैं वीडियो को कंटिन्यू। जो नेक्स्ट Running shoes है वो भी यहाँ पे एशियन ब्रांड का Running shoes है, एशियन का बाउंसर जीरो फाइव Running shoes. ये भी तुम्हें आफ्टर डिस्काउंट 500 के आसपास देखने को मिल जाएगा या फिर उससे कम भी देखने को मिल जाएगा। ये Running shoes भी काफी अच्छा है अगर तुम यहाँ पे काफी लो Budget running shoes लेना चाहते हो जिसमें तुम्हें परफॉर्मेंस अच्छी मिले, तो ये Running shoes भी तुम्हारे लिए काफी एक परफेक्ट चॉइस हो सकता है। अगर इस Running shoes के अपर मटेरियल की बात की जाए तो इसमें तुम्हें ब्रीदेबल निटेड मैश देखने को मिल जाता है जो काफी अच्छी ब्रीदेबिलिटी देता है। जब भी तुम running करते हो काफी अच्छी वेंटिलेशन देगा, अच्छा खासा एयर पास होता है तुम्हारी running में और तुम्हें एक काफी कंफर्ट मिलता है जब भी तुम इसे पहन के running करते हो। और खासकर समर्स में तुम्हें काफ़ी अच्छा एयर वेंटिलेशन वाला Running shoes लेने की ज़रूरत होती है, क्योंकि समर्स में काफ़ी ज़्यादा फीट पे गर्मी हो जाती है। अगर वेंटिलेशन अच्छी ना हो तो फिर उससे काफ़ी डिस्कम्फर्ट होता है। वहीं अगर मैं बात करूं इस Running shoes के मिडसोल की, तो इसमें E V A plus T P R midsole का यूज़ किया गया है। जैसा कि मैंने तुम्हें पहले बताया कि लो Budget running shoes के अंदर तुम्हें अक्सर टी पी आर मिडसोल देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से जो Running shoes की कॉस्ट होती है वो काफ़ी कम हो जाती है और साथ ही साथ उसकी ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ जाती है as compare to their price. तो ये Running shoes भी तुम्हें काफ़ी अच्छी ड्यूरेबिलिटी देता है। इसके इंसोल की बात की जाए तो इसमें मेमोरी फोम इंसोल तुम्हें देखने को मिल जाता है, जो कि तुम्हारे फीट को सिक्योर रखता है, साथ ही साथ तुम्हें काफ़ी अच्छा कंफर्ट देता है और कुशनिंग में भी काफ़ी हेल्प करता है। इसकी ओवरऑल कुशनिंग की बात की जाए तो इसमें नाइट्रो कैप्सूल टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है, जो कि तुम्हें एयर कुशनिंग देता है जब भी तुम इसे पहन के running करते हो किसी भी हार्ड सरफेस पे। साथ साथ इसमें ईवीए टीपीआर मिडसोल होने की वजह से इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफी बढ़ जाती है। तो एयर कैप्सूल टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है वो काफी अच्छी एयर कुशनिंग देती है तुम्हें, जो कि तुम्हें 500 रुपीज़ के अंदर देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे फीचर है। अगर मैं बात करूँ एशियन ब्रांड के इस Running shoes का, भाई अगर इस Running shoes के वेट की बात की जाए तो अराउंड 456 ग्राम इसका वेट है, जो मैंने कैलकुलेट किया। अगर तुम सिंगल Running shoes का वेट निकालते हो तो 228 ग्राम पर Running shoes का वेट निकलता है, जो कि काफी लाइट वेट है। बेसिकली इसमें पूरा टीपीआर मिडसोल यूज होने की वजह से, साथ साथ आउटसोल में ईवीए का यूज होने की वजह से जो इसका वेट है काफी कम हो जाता है। इनमें रबर का यूज़ बहुत ही कम किया जाता है क्योंकि अदरवाइज इनकी प्राइस ज़्यादा बढ़ जाती है, इसीलिए इसका वेट काफ़ी कम है। लेकिन ये एक एडवांटेज है किसी भी Runner के लिए, क्योंकि Running shoes का अगर वेट कम हो तो वो एक एडवांटेज की तरह होता है किसी भी Runner के लिए। तो ये तुम्हें काफ़ी अच्छा एडवांटेज देगा क्योंकि ये लाइट वेट Running shoes है। वहीं अगर इसके आउटसोल की बात की जाए तो इसमें ईवी आउटसोल तुम्हें देखने को मिल जाता है, जो तुम्हें ग्रिप एंड ट्रैक्शन काफ़ी अच्छी देता है हार्ड सरफेस पे बेसिकली। और ज़्यादा स्लिपरी सरफेस हो तो वहाँ पे ग्रिप एंड ट्रैक्शन में तुम्हें थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, लेकिन वैसे इसकी ग्रिप एंड ट्रैक्शन काफी अच्छी है अगर इसके प्राइस से इसका कंपैरिजन किया जाए। वही लुक वाइज ये Running shoes काफी अच्छा है, तुम इसे कैजुअली भी पहन सकते हो, जीन्स के साथ कैरी कर सकते हो, काफी अच्छा लगता है। डिसेंट लुकिंग Running shoes है इस प्राइस रेंज के अंदर। अगर प्राइस टू वैल्यू की बात की जाए तो मेरे तरफ से 100% ये एक price to value running shoes है जो कि एशियन ने बनाया है। 500 रुपीज़ के अंदर जो Running shoes है उन्हें ढूंढना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। मुझे दो Running shoes काफ़ी अच्छे लगे हैं 500 रुपीज़ के अंदर, क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी बहुत से स्टूडेंट्स की कि 500 रुपीज़ के अंदर, क्योंकि हमारा बजट नहीं है इतना, तो ये Running shoes तुम ले सकते हो। ये थी हमारी वीडियो जिसके अंदर मैंने यहाँ पे 500 रुपीज़ के अंदर दो ऐसे Running shoes कवर किए जो कि काफी अच्छे थे। और ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर नहीं है, इस चैनल के अंदर कोई भी वीडियो Running shoes के स्पॉन्सर नहीं है। आशा करता हूं कि तुम्हें वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और नीचे कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चंस करना ना भूलना। करते हैं वीडियो को यहीं पे वाइंड अप, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.